नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं सामुद्रिक विज्ञान पर चर्चा करने के लिए। आज हथेली में स्वास्थ्य रेखा के बारे में हम जानेंगे। प्रिय दर्शकों, यह रेखा यदि हथेली में न हो तो अत्यंत श्रेष्ठ है। इसका मतलब है कि स्वास्थ्य जातक का बिल्कुल ही ठीक है। लेकिन यह रेखा यदि हथेली में दिखाई पड़ रही हो और छत विछत अवस्था में हो, निर्दोष अवस्था में न हो, तो इसका मतलब है कि जीवन काल में स्वास्थ्य ठीक नहीं रहेगा अथवा जातक स्वास्थ्य के कारण परेशान रहने वाला है। यह रेखा मणिबंध के पास से निकलकर, जीवन रेखा के भीतर से निकलकर अथवा चंद्र पर्वत से निकल करके और बुध पर्वत तक जाती है। प्रिय दर्शकों, इसी रेखा को व्यापार की रेखा भी कहते हैं। अगर यह हथेली में दिखाई पड़े तो निश्चय ही यह बहुत श्रेष्ठ है, क्योंकि इस रेखा का जीवन रेखा से संबंध होकर और मस्तिष्क रेखा से जुड़ने के कारण एक बहुत उच्च कोटि के त्रिभुज का भी निर्माण होता है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि यदि हथेली में यह रेखा दिखाई ना पड़े तो कहीं ज्यादा श्रेष्ठ है, और अगर दिखाई पड़ रही है तो स्वस्थ हो, निर्दोष हो, क्योंकि अगर हथेली में स्वास्थ्य रेखा साफ सुथरी अवस्था में न हो, बाकी की रेखाएं चाहे हथेली में कितनी भी बड़ी भाग्य की लकीर हो, जीवन की लकीर कितना भी साफ सुथरा दिखाई पड़ता हो, उस व्यक्ति के जीवन काल में परेशानी बनी रहेगी। क्यों? क्योंकि आप सभी जानते हैं स्वास्थ्य ही धन है। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व कल मैंने आप सभी दर्शकों से पूछा था कि जन्म कुंडली में त्रिखडाय भाव किसको कहते हैं, और प्रिय दर्शकों, आमतौर पर कहा जाए तो यह सवाल था ही नहीं, ये तो बस भावों के नाम थे, बस संस्कृत में थे, जिसके चलते कुछ लोग, वैसे तो लगभग 80% दर्शकों ने सही जवाब दिया, 10% ऐसे दर्शक थे या 15% कह सकता हूं कि ऐसे दर्शक थे जिनके जवाब गलत थे, और 5% दर्शक ऐसे थे जिन्होंने कहा कि हमें इसका जवाब पता नहीं है। मैंने पूछा था त्रि ख डाय, त्रि जो ये स है मूर्धन्य सकार, इसे स भी कहते हैं और ख भी कहते हैं। तो ये नाम था जन्म कुंडली के तीन भावों का, तीसरा यानी त्रि, षड यानी छठवां और आय यानी ग्यारहवां। तो आप सब दर्शकों ने जिन्होंने ये कहा कि जन्म कुंडली के तीसरे, छठवें और ग्यारहवें भाव को त्रिखडाय भाव कहते हैं, वो बिल्कुल सही थे। लेकिन जो नहीं जानते वो याद कर लें, ये प्रश्न नहीं था, बस भावों का नाम था त्रिखडाय भाव। आइए प्रारंभ करते हैं सामुद्रिक विज्ञान। प्रिय दर्शकों, स्वास्थ्य की जो रेखा है वो हथेली में यहां से, यहां से और यहां से, यानी कि जीवन रेखा के अंदर से मणिबंध के पास से अथवा चंद्र रेखा के पास से अथवा भाग्य की रेखा में से भी यह रेखा निकलती हुई दिखाई पड़ती है और शुक्र पर्वत के पास अंदर से भी यह रेखा दिखाई पड़ती है निकलती हुई। अब यह रेखा कहां जाती है? तो यहां पर हथेली में बुध पर्वत के पास इस रेखा का अंत होता है, यानी उद्गम हथेली में इन जगहों से होता हुआ दिखाई पड़ता है और इसका अंत जाकर के हथेली में बुध पर्वत पर होता है। यानी इस रेखा को अगर मिला दिया जाए तो ये कुछ इस प्रकार की दिखती है। ये आपकी हथेली में किसी भी दिशा जगह से निकली हुई दिखाई पड़े, ये किसी भी जगह से, मैंने जितने पॉइंट दर्शाए हैं इसके अलावा भी हो सकता है ये हथेली में आपके कहीं और से उद्गम ले रही हो। यह रेखा कहीं से भी निकलती हुई दिखाई पड़े, बुध पर्वत के नीचे जाकर के यह समाप्त होती है और इसी रेखा को हम स्वास्थ्य रेखा कहते हैं। जैसा कि मैंने कहा, अगर यह रेखा हथेली में निर्दोष हो, साफ सुथरी हो, तब तो बहुत श्रेष्ठ। इसका मतलब है कि जातक अपने जीवन काल में श्रेष्ठ सफलता हासिल करेगा। मान लीजिए कि किसी व्यक्ति की हथेली में जीवन की रेखा बहुत साफ सुथरी है, मस्तिष्क की रेखा बहुत साफ सुथरी है, हृदय की रेखा बहुत साफ सुथरी है और साथ ही साथ भाग्य की रेखा बहुत साफ सुथरी है, लेकिन उस व्यक्ति की हथेली में ये जो स्वास्थ्य रेखा है, इस रेखा पर द्वीप का चिन्ह बना हुआ हो तो क्या होगा? तो सीधा सा मतलब है कि यदि द्वीप का चिन्ह स्वास्थ्य रेखा पर बना हुआ है तो वो व्यक्ति के स्वास्थ्य को कमजोर कर देगा, जातक को रोगी बना देगा, जातक स्वास्थ्य से कमजोर हो रहेगा। मान लीजिए किसी व्यक्ति की हथेली में आयु बहुत अच्छी दिखाई पड़ती है, साफ सुथरी और लंबी आयु दिखाई पड़ती है, लेकिन स्वास्थ्य रेखा में कहीं कट का चिन्ह हो, कहीं द्वीप का चिन्ह हो, कहीं जाले का चिन्ह हो, तो अच्छे से अच्छे जीवन रेखा के प्रभाव को यह खराब कर देगा। वैसे अगर आप सामुद्रिक विज्ञान को समझने लगेंगे उस समय ये बात जान लेंगे कि जब इस रेखा में कोई परेशानी दिखाई पड़ेगी तो वह जीवन रेखा में भी परिलक्षित होगा। लेकिन मैंने उदाहरण के लिए समझाया कि अगर कोई भी रेखा कितनी भी अच्छी हो, स्वास्थ्य रेखा ठीक न हो, तो ये बाकी की रेखाओं के प्रभाव को कमजोर कर देगा। यहां पर एक सूचना मैं आप लोगों को दे दूं कि प्रिय दर्शकों, पिछले दिनों से लेकर अब तक हमने लगभग हस्तरेखा से संबंधित बहुत सारी बातों को जान लिया है। अब समय है प्रैक्टिकल करने का। तो जैसे हम जन्म कुंडली का अध्ययन करते हैं, वैसे ही आने वाले दिनों में मैं आप ही दर्शकों में से किसी एक दर्शक की जैसे जन्म कुंडली का चुनाव करता हूं, वैसे ही हथेली का चुनाव करूंगा और जिस दर्शक की हथेली का चुनाव करूंगा उसे आप सबों के सम्मुख दर्शा करके बोर्ड पर बना करके दिखा करके और उस हथेली के माध्यम से कैसे भविष्य कथन करना है उस व्यक्ति के प्रश्न को लेकर के, और वो जो प्रश्न पूछ रहा है हथेली में वो कहां दृष्टिगोचर होगा, कैसे उसका जवाब देना है, इसके बारे में बताऊंगा। आज एक छोटी सी जानकारी और यहां पर आपको दे दूं कि कई सारे लोगों की हथेली में रेखाओं का जाल सा दिखाई पड़ता है। यदि आपकी हथेली में बहुत सारी रेखाएं दिखाई पड़ती हैं तो इसका मतलब है कि इस तरह की रेखा वाला व्यक्ति शारीरिक श्रम करने वाला नहीं होगा। इसका मतलब है कि इस तरह का व्यक्ति कहीं स्थिर होकर के कुर्सी पर बैठ करके काम करने वाला है। ऐसा नहीं है कि ऐसे लोग कोई सामान्य जीवन जीते हैं, ऐसे लोग उच्च पदस्थ अधिकारी हो सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये नसों में कमजोरी, मन के भटकाव, हड्डियों में दर्द अथवा स्वास्थ्य से संबंधित समस्या का भी सूचक है। यानी हथेली में बहुत अधिक रेखाओं का होना बहुत ठीक नहीं है। वहीं हथेली में कम रेखाओं का होना बहुत श्रेष्ठ है, लेकिन हथेली में मुख्य रेखाओं को छोड़कर बाकी के रेखाओं को छोड़कर जो मुख्य रेखा है उनका भी नदारद हाथ से हो जाना, वो भी रेखाएं हथेली में न दिखाई पड़ती हों तो यह बिल्कुल ही खराब है। यह व्यक्ति को कमजोर बना देता है, आलसी बना देता है, भाग्यहीन बना देता है। अब आ जाइए चलते हैं हथेली में स्वास्थ्य रेखा की तरफ। प्रिय दर्शकों, स्वास्थ्य रेखा से निकली कोई रेखा अगर जाकर के मस्तिष्क रेखा को काट दे, स्वास्थ्य रेखा से निकली कोई रेखा अगर जाकर के मस्तिष्क रेखा को काट दे तो यह व्यक्ति को जीवन काल में भयंकर एक्सीडेंट, चोट अथवा किसी दुर्घटना का की सूचना यह देगा, अथवा जातक को किसी ऐसे क्षेत्र से, कार्य क्षेत्र से किसी नुकसान की ये सूचना दे रहा है और इसके चलते आने वाले दिनों में जातक को कोई भयंकरतम नुकसान होने वाला है। वहीं हथेली में अगर यह स्वास्थ्य की रेखा टूट टूट कर बनी हुई हो, अगर आप ऐसी स्वास्थ्य की रेखा देख रहे हैं, यानी आगे तक तो गई है लेकिन कई रेखाओं से मिलकर के टूट टूट के गई है, तो फिर यह रेखा भी स्वास्थ्य में परेशानी का सूचक है। अगर इस रेखा पर द्वीप का चिन्ह बन जाए अथवा ये द्वीप का चिन्ह बन जाए अथवा यहां कहीं जाले का चिन्ह भी साथ साथ दिखाई पड़े तो यह भयंकर कष्ट की सूचना है।
अगर स्वास्थ्य रेखा से निकली कोई रेखा अथवा जीवन रेखा से निकली कोई रेखा स्वास्थ्य रेखा को काट दे तो फिर ये व्यक्ति के भयंकरतम स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी अथवा एक्सीडेंट की सूचना है अथवा कार्य क्षेत्र में कोई ऐसा नुकसान। हमेशा याद रखिएगा कि स्वास्थ्य रेखा में जब कोई समस्या होगी तो केवल उस व्यक्ति के स्वास्थ्य से संबंधित नहीं हो सकती। हो सकता है वो रेखा, जाहिर सी बात है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हुआ, अब वो व्यक्ति कोई नौकरी करता है, तो जब वो नौकरी कर रहा होगा और उसका एक्सीडेंट हो तो केवल उसका स्वास्थ्य नहीं गया, वरन उसका काम भी गया। तो स्वास्थ्य रेखा जब जब टूटेगी, स्वास्थ्य रेखा जब जब पीड़ित होगी, तब तब जातक के केवल स्वास्थ्य की बात नहीं होगी, वरन उसके कार्यक्षेत्र, उसके भाग्य, उसके जीवन काल में आए, यानी कि मैं कह सकता हूं कि स्वास्थ्य रेखा की कमजोरी जीवन काल में प्रत्येक क्षेत्र में दृष्टिगोचर होने वाली है। इसलिए मैंने कहा कि अगर यह रेखा हथेली में दिखाई पड़ रही है तो बहुत सावधान होकर के इस रेखा का निरीक्षण करने की आवश्यकता है, क्योंकि यह रेखा बाकी के अच्छे से अच्छे प्रभावों को समाप्त कर देती है। शास्त्र कहता है कि यदि इस रेखा में कोई निम्न mangal से आकर के रेखा मिलती हुई दिखाई पड़े या निम्न mangal से आई रेखा इस रेखा को काट दे तो व्यक्ति की मृत्यु गोली लगने से या सड़क दुर्घटने में या कहीं से गिरकर हो जाती है। चंद्र क्षेत्र से यदि कोई निकली रेखा इस रेखा को काट दे तो फिर जातक जल में डूबने से, सामुद्रिक यात्रा के दौरान या कहीं की यात्रा के दौरान यात्रा में ही उस व्यक्ति की मृत्यु की यह सूचना है। अथवा अगर हथेली में बहुत अधिक लालिमा युक्त स्वास्थ्य की रेखा दिखाई पड़ती हो तो यह जातक के सर में दर्द की शिकायत, बार बार बुखार लगना जातक को चिड़चिड़ा बना देगा। अगर यह रेखा हथेली में टूट टूट कर आगे बढ़ी हुई हो, अगर यह रेखा हथेली में टूट टूट कर आगे बढ़ी हुई हो और बहुत अधिक लालिमा युक्त हो तो यह व्यक्ति के पक्षाघात, मिर्गी इत्यादि रोगों की सूचना दे रहा है। अगर यह रेखा हथेली में जाकर के इसमें से कोई रेखा निकल करके और हृदय रेखा को काट दे तो यह हृदय से संबंधित किसी समस्या की सूचना दे रहा है। मस्तिष्क रेखा को मैं बता चुका हूं, अगर यह रेखा भाग्य रेखा को काटती हो अथवा इसमें से कोई निकली रेखा भाग्य रेखा के साथ संबंध बना ले तो जितने दूर तक वह रेखा जाएगी, याद रखिए कि स्वास्थ्य रेखा ठीक हो और स्वास्थ्य रेखा से निकली कोई रेखा भाग्य रेखा के साथ ऊपर की तरफ जाए तो श्रेष्ठ, लेकिन स्वास्थ्य रेखा टूटी फूटी हो और उसमें से निकली कोई रेखा भाग्य रेखा की के साथ ऊपर तक जाए तो यह व्यक्ति के जीवन काल में उसके कार्यक्षेत्र में नुकसान की सूचना दे रहा है। स्वास्थ्य रेखा से निकली कोई रेखा नीचे की तरफ जा रही हो, जरा ध्यान से समझिएगा क्योंकि यह नीचे से ही निकलती है और नीचे से निकल करके ऊपर जाते के साथ साथ इसमें से बीच से निकल करके कोई रेखा नीचे की तरफ आ रही हो तो ये तय कैसे करें कि कौन ऊपर जा रहा है और कौन नीचे। तो मैं यहां बता दूं कि जो रेखा नीचे की तरफ आ रही है, अगर वो पतली है, अगर वो मोटी नीचे है तो समझ लीजिए कि नीचे से वो ऊपर जा रही है, तो ये स्वास्थ्य रेखा की सहायक रेखा कही जाएगी और स्वास्थ्य रेखा की सहायक रेखा भाग्य रेखा के समान हो जाती है। ये बहुत श्रेष्ठ होता है। ये जिस जातक की हथेली में दोहरी स्वास्थ्य रेखा या स्वास्थ्य रेखा की सहायक रेखा दिखाई पड़ जाए तो कहना ही क्या, ये भाग्य के समान फल देती है। लेकिन अगर स्वास्थ्य रेखा से निकली कोई रेखा नीचे की तरफ आ जाए और मणिबंध से जाकर के संपर्क कर ले और आप ध्यान से उसी समय जीवन रेखा पर नजर डालें, कोई बिंदु, कोई स्पॉट, कोई कट जीवन रेखा में भी दिखाई पड़े तो यह व्यक्ति के जीवन का अंतिम समय है। या फिर मैंने जैसे एक आप लोगों को बताया था, इसमें से साल यानी कितने कितने वक्त वर्ष को काट कर समय निकालना है, उस आधार पर आप निकाल करके देखेंगे तो उससे भी यह पता चल जाएगा कि यह रेखा किस जगह पर जाकर के नीचे की तरफ मिल मुड़ रही है या मणिबंध से मिल रही है या जीवन की रेखा पर कोई बिंदु, कोई धब्बा, कोई तिल कहां पर है। और उस समय जातक को यह नुकसान ही नहीं करेगा, वरन जातक के लिए जानलेवा सिद्ध होगा। प्रिय दर्शकों, मैंने आप लोगों को आज स्वास्थ्य रेखा के बारे में बताया। मैं यहां बता दूं आपको कि स्वास्थ्य रेखा कई रेखाओं से, जैसे मस्तिष्क रेखा से, भाग्य की रेखा से, हृदय रेखा से मिलकर के कई चिन्हों का भी निर्माण करती है और ये राजयोग के समान फल देने वाला होता है। लेकिन मुख्यतः स्वास्थ्य की रेखा स्वास्थ्य संबंधित बातों को जानने के लिए होती है और आज मैंने आपको स्वास्थ्य से संबंधित बातों के बारे में ही बताया। अब जैसा कि मैंने बताया कि आने वाले दिनों में मैं हथेलियों का चुनाव करूंगा और उसे आपको बोर्ड पर दर्शा करके, जिसकी भी हथेली होगी उसके तस्वीर को बोर्ड पर दर्शा करके और आपको उस व्यक्ति के प्रश्नों के बारे में कैसे हथेली से प्रश्न का जवाब देना है वो आपको मैं बताऊंगा।
जाते जाते कल के लिए मैं आपसे एक प्रश्न पूछ लेता हूं और वो हथेली से संबंधित होगी। हथेली में संतान की रेखा कहां पर पाई जाती है? हथेली में संतान की रेखा कहां पर पाई जाती है? बहुत जल्दी पिछले दिनों ही मैंने इसके बारे में आपको बताया है कि हथेली में संतान की रेखा किस जगह दृष्टिगोचर होती है। आशा करता हूं कि आप सभी दर्शकों को इस सवाल का जवाब पता होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। कल एक नए कार्यक्रम के साथ आप सबके सम्मुख हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।